के साथ, तमाम शीर्ष अधिकारियों के साथ, पुलिस के आला अफसरों के साथ, सरकार और सत्ता के मंत्री के साथ, विधायकों के साथ और संगठन के तमाम पदाधिकारियों के साथ फोटो जो वायरल हो रही है, ये पूरी तरह स्पष्ट है कि उस अपराधी को सत्ता का पूरा खुला संरक्षण प्राप्त रहा है। मुख्यमंत्री जी, जवाब देना होगा। Uttar Pradesh की जनता जानना चाहती है कि आखिर परिवार अगर सीबीआई जांच कराना चाहता है तो सीबीआई जांच से आप भाग क्यों रहे हैं? अब आपको पूरी तरह Uttar Pradesh की जनता को यह जवाब देना होगा। अब आपसे कानून व्यवस्था नहीं चल सकता। छोटे मोटे अपराधियों को ढेर करके बाबई लूटना बंद करिए। vikas Dubey के खिलाफ आपने क्या कार्रवाई की? आखिर क्यों सीबीआई जांच से भाग रहे हैं? अब इस सरकार को बने रहने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है। कल हम लोग महामहिम राज्यपाल के यहाँ ज्ञापन देने जा रहे थे, बलपूर्वक आपकी पुलिस ने हम सब लोगों को गिरफ्तार करके पुनः जेल की सलाखों में डालने का काम किया। अब आप Uttar Pradesh में एक दिन इस सरकार को बने रहने का नैतिक अधिकार नहीं। मुख्यमंत्री जी इस्तीफा दीजिए, महामहिम इस सरकार को बर्खास्त करिए। इस सरकार को बने रहने का कोई नैतिक अधिकार नहीं। पूरी तरह Uttar Pradesh में जंगल राज कायम है, कानून व्यवस्था पूरी तरह ध्वस्त हो चुकी है। केवल छोटे मोटे अपराधियों को ढेर कर देने से उस घटना को दबाया नहीं जा सकता। जो कातिल है, जिसने हमारे जवानों को शहीद किया है, उसकी गिरफ्तारी क्यों नहीं? कहाँ है विकास? पूरा Uttar Pradesh जानना चाहता है। उसकी गिरफ्तारी, उसके खिलाफ कार्रवाई क्या हुई? परिवार के लोग सीबीआई जांच चाहते हैं, सीबीआई जांच क्यों नहीं हो रही है? ये बड़ा सवाल है। उसमें जिस तरह तमाम उस अपराधी के साथ गठजोड़ के खुलासे हो रहे हैं, मंत्री, विधायक और इनके तमाम संगठन के पदाधिकारियों के साथ फोटो वायरल हो रहे हैं, पंचम तल के लोगों के साथ फोटो वायरल हो रहे हैं, यह स्पष्ट है कि पूरी तरह सरकार का संरक्षण उस अधिकारी को प्राप्त रहा है। अब इस सरकार को बने रहने का कोई अधिकार नहीं। जंगल राज कायम हो गया है, कानून व्यवस्था पूरी तरह ध्वस्त है। इस सरकार को बर्खास्त होना चाहिए, पूरा Uttar Pradesh चाहता है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। चाहे कोई ब्रेकिंग न्यूज हो या कोरोना वायरस से जुड़ी कोई भी अपडेट, पॉलिटिक्स हो या आपकी जेब से जुड़ी कोई खबर, इलेक्शन की कोई न्यूज हो, कोई कंट्रोवर्सी हो या फिर कोई वायरल वीडियो, सब कुछ मिलेगा News24 पर। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.